तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है polytechnic और पैरामेडिकल के इस यूट्यूब चैनल Total Learning पे। तो दोस्तों आज हम लोग फिर से polytechnic के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को करने वाले हैं। तो दोस्तों आप सभी को ये जानकर बहुत ज़्यादा खुशी होगी क्योंकि दोस्तों हमारे इस चैनल पे अब आपको polytechnic के लिए चैप्टर वाइज स्टार्ट हो गया है, ठीक है। आज से आपको फिजिक्स का पहले दिया जाएगा, पूरा फिजिक्स का चैप्टर कंप्लीट करने के बाद फिर केमिस्ट्री का चैप्टर, फिर उसके बाद मैथ का। तो यहाँ पर देख सकते हो आज हम लोग करने वाले हैं मापन एवं मात्रक, यानी कि फर्स्ट चैप्टर की शुरुआत करने वाले हैं। इससे जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बनता है, प्रीवियस ईयर हो चाहे मॉडल पेपर हो, किसी भी तरह का क्वेश्चन यहाँ पे ऐड मिलेगा आपको, ठीक है। मापन एवं मात्रक से क्वेश्चंस को करने वाले हैं। यदि आपको प्रत्येक क्लास का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे आपको नाम सर्च करना होगा Total Learning, और ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे आपको प्रत्येक क्लास का पीडीएफ और साथ ही दोस्तों क्यूज मिलता है। तो आप सभी लोग को यदि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करवाते हैं तो आपका भी यूट्यूब पर लाइव, वो भी लाइव होगा जी आठ बजे से सुबह में, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करवाइए polytechnic वाले स्टूडेंट के पास। तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पे आ चुका है। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है। अब क्वेश्चन नंबर वन है, केल्विन किस राशि का मात्रक है? केल्विन किस राशि का मात्रक है जी? यहाँ पे देखिए जो इसका राइट आंसर आपको पता रहे तो कमेंट में जरूर बताइएगा। देख लेते हैं हम लोग इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। केल्विन जो है वो है ताप का मात्रक होता है। तो जो लोग ऑप्शन नंबर बी बताएंगे जी उनका राइट है, ताप का मात्रक होता है। वही विद्युत धारा की बात करें तो विद्युत धारा का एम्पियर होता है, ठीक है। अगर ज्योति तीव्रता की बात करें तो इसका कैंडेला होता है। और उष्मा की भी बात करें तो उष्मा का क्या होता है जी? उष्मा का जूल होता है, ठीक है। उष्मा का क्या होता है? जूल होता है। तो आपसे ध्यान रखना है सभी को। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर दो, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इससे एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा जी। इस चैप्टर से मैं कह रहा हूँ ना, एक क्वेश्चन आपको polytechnic में मिलेगा, तो तैयार रहो। क्वेश्चन नंबर दो कहता है एक माइक्रोन में एंगस्ट्रम की संख्या होती है। एक माइक्रोन में कितनी एंगस्ट्रम संख्या होती है? ऑप्शन नंबर ए है दस के पावर चार, दस बी है दस के पावर छः, सी है दस के पावर नौ और डी है दस के पावर दस। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर क्या हो जाएगा। वो हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों? हाँ जी, ऑप्शन नंबर ए दस के पावर चार हो जाएगा। अब दस के पावर चार कैसे होगा सर? यहाँ पे राइट आंसर तो ऑप्शन नंबर ए बताएंगे जिनका राइट हो जाएगा। देखिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए एक माइक्रोन में कितना मीटर होता है। यदि ये पता रहे तो आसानी से आप सब लोग बना सकते हो। तो एक माइक्रोन में दस के पावर सिक्स मीटर होता है और एक एंगस्ट्रम में दस के पावर माइनस दस मीटर होता है, ठीक है। दस के पावर माइनस दस मीटर होता है। तो यहाँ पर से एक मीटर में, ठीक है, सबसे पहले दस के पावर यानी कि एक मीटर में निकाल लो, फिर उसके बाद दस के पावर दस मीटर में जितना आएगा माइक्रोन, ठीक है, माइक्रोन, वो आपका एंगस्ट्रम में उल्टा कर देना, वही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका, जब इसको चेंज करोगे ना तो इतना आएगा दस के पावर माइनस फोर एंगस्ट्रम।
सॉरी पॉजिटिव एंगस्ट्रम आएगा। तो एक माइक्रोन में कितना हो जाएगा, एक माइक्रोन में कितना हो जाएगा, दस के पावर फोर एंगस्ट्रम आ जाएगा। ठीक है, ट्राई करिए आप सभी लोग, न्यूमेरिकल क्वेश्चन ऐसा ही पूछा जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है प्रकाश वर्ष मात्रक है। देखिए प्रकाश वर्ष मात्रक है कितना, किसका मात्रक है? ऑप्शन नंबर ए दूरी का, ऑप्शन नंबर बी समय का, ऑप्शन नंबर सी द्रव्यमान का, ऑप्शन नंबर डी है ज्योति तीव्रता का। तो चलिए हम लोग इसका भी आंसर जान लेते हैं। तो जो प्रकाश वर्ष है ना वो मोस्ट पॉपुलर है, मात्रक है वो है दूरी का, यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट हो जाएगा जी। अब आपके polytechnic एग्जाम में ये भी क्वेश्चन आता है कि एक प्रकाश वर्ष बराबर कितना होता है मीटर में, एक प्रकाश वर्ष बराबर मीटर में कितना होता है। तो चलिए मैं बता देता हूँ, यहाँ पे nine point four six into ten to the power fifteen metre होता है। ठीक है, ये तो मीटर में पूछा। और एक और होता है जो कि पारसेक, आप लोग जानते होंगे पारसेक जो कि दूरी का मात्रक है उसका कितना होता है किलोमीटर में, आपको पता होना चाहिए। ये पंद्रह है ना तो ये तेरह हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा, बाकी वही रहेगा सेम सेम। और वही पारसेक में बात करें तो तीन दशमलव दो छः पारसेक हो जाएगा। ठीक है, ये हो जाएगा पारसेक एक प्रकाश वर्ष बराबर। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पे कहता है एम्पियर विद्युत धारा का मात्रक है। एम्पियर विद्युत धारा का मात्रक है ये तो पता ही है, लेकिन कौन सा मात्रक है? ऑप्शन नंबर ए है सी जी एस पद्धति में, ऑप्शन नंबर बी है एफ पी एस पद्धति में, option number C S I पद्धति में, ऑप्शन नंबर डी एम के एस पद्धति में। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे जो इसका राइट आंसर हो जाएगा ना, देख लीजिए, वो हो जाएगा एस आई पद्धति में। एम के एस और एस आई पद्धति में बहुत कम का ही अंतर होता है, लेकिन जो हमारे भारत में होता है वो एस आई पद्धति के रूप में है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, एम्पियर विद्युत धारा का एस आई पद्धति है। ठीक है, चलिए जी, आपका एग्जाम में ये भी पूछता है कि एक एम्पियर बराबर क्या होता है, तो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा एक एम्पियर बराबर एक एम्पियर बराबर एक कूलम्ब बटा में एक सेकेंड। ये भी क्वेश्चन में दिखेगा। यहाँ पे कूलम्ब का क्या होता है, कूलम्ब आपका ऐसा यूनिट कूलम्ब बटा में सेकंड रहेगा, जूल बटा में सेकंड रहेगा, तो आपको पता होना चाहिए, ये आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे कहता है कि एक इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान नौ दशमलव ग्यारह गुने दस के पावर माइनस छब्बीस है ग्राम है, तो एक ग्राम में इलेक्ट्रॉन होंगे। देखिए एक इलेक्ट्रॉन में इतना ग्राम होता है तो एक ग्राम में कितना इलेक्ट्रॉन होगा, जल्दी से बता दीजिए। तो बहुत ही आसान है, बस इसका क्या कर दो, वन बट्टा में nine point one one into ten to the power minus छब्बीस, तो ये तो ऊपर की ओर चला जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव में हो जाएगा दस के पावर छब्बीस, और ये हमारा यहाँ पर से हट जाएगा। ठीक है, बचा ये, तो एक में एक में यदि इतना से डिवाइड करते हो, एक में यदि इतना से डिवाइड करते हो तो कितना निकल के आ जाएगा, तो चलिए डायरेक्ट हम लोग इसका आंसर देख लेते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा जी ऑप्शन नंबर ए, एक दशमलव वन एक दशमलव एक जीरो गुने दस के पावर पच्चीस, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। आप लोग कैलकुलेशन कर लेना, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है जी, मोस्ट इंपॉर्टेंट कहता है जीरो दशमलव जीरो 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 वन में कितने सार्थक अंक है। देखिए सार्थक अंक वाला क्वेश्चन पूछता है आपके एग्जाम में, तो ऑप्शन नंबर ए कहता है एक, ऑप्शन नंबर बी कहता है दो, ऑप्शन नंबर सी कहता है तीन, ऑप्शन नंबर डी कहता है चार। तो देखते हैं इसका आंसर। देखिए सार्थक अंक वाला कहेगा ना, यदि देखिए यदि यहाँ पे पॉइंट के पहले यदि कोई अंक रहता ना, यदि कोई अंक रहता तो हम सबको गिनते, एक दो तीन चार पाँच हो जाता। लेकिन यहाँ पे क्या है, जीरो है, तो हमको केवल अंक को गिनना है, न कि जीरो के। अगर अंक के बीच में यदि जीरो आ जाए तो उसको गिनेंगे, लेकिन यदि अंक के बीच में नहीं आए तो उस जीरो को हम लोग नहीं गिनेंगे। तो अंक के बीच में तो नहीं आ रहा है जी, सब तो जीरो पहले आ गया, तो यहाँ पर क्या वो है एक, तो एक यहाँ पे आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है, यह ध्यान रखना है। चलिए question number seven, question number seven जी मोस्ट इंपॉर्टेंट, इस तरह का न्यूमेरिकल क्वेश्चन पूछ देगा तो आपको कैसे बनाना है। गोले की त्रिज्या के माप में त्रुटि एक प्रतिशत है। ये क्या देखें, गोले की त्रिज्या एक गोला है, थ्री डी फिगर है, गोला एक थ्री डी है, तो उसकी त्रिज्या की माप माप करते हैं तो एक प्रतिशत की क्या होती है, त्रुटि होती है। तो उसके आयतन को हम जब गणना करेंगे तो कितना प्रतिशत की त्रुटि होगी। तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए बहुत ही सिंपल है, इसमें क्या होगा, तीन होता है। आप जानते हैं ना कि थ्री डी है, थ्री डी कहने का मतलब गोला को तो हम लोग जानते नहीं, गोला में मोटाई होगा, लंबाई होगा, चौड़ाई होगा, तीन होंगे तो तीन होंगे, तो जब एक जब त्रिज्या एक है तो इसका क्या हो जाएगा एक प्रतिशत, तो थ्री डी है भैया, आयतन क्या होता है हमारा थ्री डी होता है। यदि क्षेत्रफल पूछता तो टू डी होता, लेकिन यहाँ पे आयतन है तो तीन गुने एक प्रतिशत कर दो डायरेक्ट, कितना कर दो, एक प्रतिशत करोगे तो कितना हो जाएगा तीन प्रतिशत, यहाँ पे हमारा आंसर निकल के आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसी तरीके से क्षेत्रफल करता तो दो गुने तीन एक प्रतिशत करते, यहाँ पे दो रहता तो दो दूना का चार हो जाता, यदि आयतन गणना करते तीन दूना का छः हो जाता। तो इस तरीके से ध्यान रखना है। चलिए जी क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पे कहता है मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई। मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति कब लागू की गई दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो चलिए इसका आंसर ही डायरेक्ट बता देता हूँ। तो यहाँ पे आंसर ऑप्शन नंबर ए एक अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन को भारत में दोस्तों मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति लागू की गई थी, जिसका नाम है एस आई यूनिट, ठीक है। एस आई यूनिट को हम अंतर्राष्ट्रीय पद्धति के नाम से भी जानते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं जी। क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पे कहता है वेग का एस आई यूनिट क्या होता है। आसान क्वेश्चन है दोस्तों, वेग का एस आई यूनिट क्या होता है यानी एस आई मात्रक क्या होता है, तो आप सभी को पता होना चाहिए क्या होता है जी। जल्दी से कमेंट करना इसका जवाब का।
तो चलिए हम लोग देख लेते हैं इसका आंसर क्या हो जाएगा। ए, इसका हो जाएगा दोस्तों option number option number B metre per second, ठीक है। यहाँ के क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकेंड होता है जी, याद रखिएगा। यही चाल का पूछ देगा तो चाल का और वेग का दोस्तों इन दोनों का बराबर होता है, क्या होता है, मीटर पर सेकेंड होता है, और वीमा भी समान होता है, ठीक है। वीमा से भी एक या दो क्वेश्चन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन करते हैं हम लोग। जो अगला क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है, कहता है किसी कार की चाल दस सेकेंड में बीस किलोमीटर से पचास किलोमीटर हो जाती है तो उसका उस कार का त्वरण कितना होगा, उस कार का त्वरण कितना होगा जी। तो देखिए सबसे पहले तो आपको दस सेकेंड में पहले इसका एक्सेलरेशन निकालेंगे, यानी कहने का मतलब वेग निकालेंगे, फिर दस सेकेंड में इसका वेग निकालेंगे और फिर दोनों का डिफरेंस कर देंगे ना, तो हमारा आंसर आ जाएगा दस सेकेंड की एक और एक्सपेंड में। पहले क्या करो आप सभी लोग, सबसे पहले कुछ नहीं करो, इसको क्या करो मीटर और इसको सेकंड में बदलो, ऐसा यूनिट में, इसको भी मीटर और सेकंड में बदलो। तो यदि बीस को हम लोग बदलते हैं ना तो इसका आ जाएगा पाँच दशमलव पाँच पाँच मीटर पर सेकेंड, और इसको यदि बदलते हैं तो इसको हमारा आ जाएगा तेरह दशमलव आठ आठ मीटर पर सेकेंड। अब क्या हो गया, ये हमारा क्या हो जाएगा प्रा प्रारंभिक हो जाएगा और ये हमारा अंतिम हो जाएगा। तो अंतिम माइनस, इसमें माइनस करेंगे जी, और बट्टा में क्या कर देंगे, बट्टा में हमको कितना कर देना, दस सेकंड पहले से सेकंड में दिया हुआ है। अब बस उसके बाद जो आंसर निकल के आ जाएगा वो आपका जीरो दशमलव eight metre per second square, second square. यहाँ पे त्वरण का मात्रक क्या हो जाता है, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो ऑप्शन नंबर डी दिख रहा है ना जी, यही राइट हो जाएगा। करके देख लो, इसका डिफरेंस करो और दस से डिवाइड कर दो, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी के साथ। अब आपको डेली मिलेगा तो आप सभी लोग डेली हमारे इस चैनल पे रहिएगा, और जो लोग चैनल पे नए होंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑल कर लीजिएगा। तो जय हिंद, जय भारत।